प्राग राज विश्विद्याले के चादरा और मंसूर सायर अमकल बलरामपुरी भी प्रदर्सन इस्तल पर पहुँचे और अपने तेवरों के जरीय सरकार की मंसा पर कई सवाल खड़े किये अमकल बलरामपुरी ने अपका जो है समाज का वो जानता कि उनके लिए कौन से लीडर सही है कौन से लीडर नहीं है इन्होंने वहाँ पर भी धरमजात पाद के नाम पर बाटने की कोशिश की इन्हें इतनी बात की शर्म नहीं आई इस बात पर इन्होंने शर्म महसूस नहीं भी कि ये जिन माओ बहनों पर ये तंस कर रहे थे यह नहीं माओ बहनों के लिए कह रहे थे कि हम तीन तलाक का बिल इसलिए ला रहे हैं कि कि हमें मुस्लिम माओ बहनों से प्यार है मगर आज नहीं माओ बहनों की खिलाफ या आपात जनी तरह की बातीं कर रहे थे तो कहीं ना कहीं दिल्ली की जनता नहीं नकार दिया दिल्ली की जनता को जो है मंदिर मस्जित के मुद्ध में नहीं पढ़ना उन्हें मालूम है कि मंदिर मस्जित के मुद्धों पर इससे पहले सरकारों में हमें बहुत बेकुब बनाया वो चाते हैं कि दिली में जो है तरक्की हो और यह हकीकत है कि यह देश जो है यह किसी धरम से नहीं बलकि हमेशा करम से चला और आगे भी करम से चलेगा परहें कर रही है यह कहते कुछ और ने कहा चाहएंगे तो काला धन prob नहीं कि आए इन्होंने कहा कि हम दो लाक दो क्रोल जो भूड में को भूड को रोजवान्यों को अभी तक रोजवान रही हैं नहीं किया उस मुद्दे पे अगर आज अनर्सी सीए ये ला रहे हैं तो कहीं न कहीं जब ये बात करते हैं पार्लामेंट में तो हिंदुस्तान के उस एक तपके को छोड़ देते हैं जिनके लोगों ने जिनके अबाव अज़ात दे इस मुल्क की अमनों उमान के लिए इस कि लिए व्लक देने का पराओधान नहीं है इस से पहले भी तो लोगों को राखिल कहा से मिली है इस से शुद्रा की चीज़ने करके ये देश को तोलना चाहते हैं कि अनग्से कदम पर चलने हैं कि पहले इनको बातो मंदीर मजिद धर्म करानं पर और उसके बाद इन मर्जी से इस चमन की हवा सुहानी नहीं चलेगी अक्मल बल्राम पूरी छात्र जाम्य मिल्ले इसलाम्याँ सब्सक्राइब करें इंडियेट आमनीज चैनल और वेल आइकन रवाना ना भूलें इंडियेट आमनीज अपडेट सकते पहले आपको मिल पाएं